नमस्कार आप देख रहे हैं न्यू जोन 11 और मैं हूँ आपके साथ सान्या और मरीजों का हाल चाल जाने की कोशिश की आप तस्वीरों के मादेम से देख सकते कैसे PMCH पहुंसते ही केंद्री मंद्री रवीशंकर प्रसाथ सिधा जो है डेंगू वाड पहुंचे हैं अस्पताल का नेरिक्षन किया जहां डेंगू से पिडित लोगों का इलाज चल रहा ह मरीजों से बाचीत की उनका हाल चल पूछाओं वही आप देख सकते हैं कि अस्पताल के बाहर कड़ी सुक्षा विवस्ता का इंतिजाम किया गया है इन सब के बाद मीडिया से बाचीत की और क्या कुछ कहा है सुनिए कि अधिक्षा प्रशाद के बाड़ के बड़ी इनकों कि यहाग रखिया है कि इसलिए मैं आया था कूझे जानकर प्रेंड ने बताया मुझे भूश हुआ है इस संख्या बहुत कम हो गई है उनके इलाज ठीक से होना चाहिए मैंने स्वैम बर्यों से बात की है और आगे से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसके अभी शुर्टा करें मंत्री जे आठ सो प्रजिटित जैसे अभी भी पाए जाए है और इतनी बड़ी संख्या यह नहीं है कि सामानत है इन दुर्णों किसी संख्या में मरी जाते हैं हमारी जालूर्टा होने से गड़ी हम लोगों ने करीब करीब 75 बेट गेजों के लिए रखा है दवाओं की फूरी विवस्था है हमारे यहां प्रेटलिस प्लग है प्राइवेट अस्पताल को भी हम प्रेटलिस दे रहे हैं अपने सभी मरीजों को हम एलाज करना है अर्मा हमारी जोड़ी विवस्था की गई है पटना में स्वास्ते विभाग ने 22 पी एच सी में डेंगू की जाज की विवस्ता कराई है वही आपको बता दे पटना के दो सबसे बड़े स्पताल PMCH और NMCH में डेंगू की जाज के लिए कैम्प लगाए जाएगा देखा जाए तो पहले भारी बारिश से लोग परेशान थे फिर जल जमाव और अब डेंगू ने बिहार में लोगों को डराना शुरू कर दिया है और लोग जो है अब डेंगू की चपेट में आ गए है वही केंद्रिय मंत्री रवी शंकर प्रसान ने सफाई कारे का भी निरिक्षन किया वही मंत्री जी नाला रोड समेथ पटना के कई लाकों का जायजा भी करेंगे तो अब फिलाल इतना ही ऐसी तमाम खब्रों से रूबरू होने के लिए देखते रहे है न्यूजरन 11 और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दवाना ना भूले नमस्कार